जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, आप यहाँ देख पा रहे होंगे territorial army की वैकेंसीज आई हुई है, जो कि अपने आप में one of the best vacancies में से एक लगती है। और इसका बेसब्री से बहुत सारे कैंडिडेट जो इंतज़ार करते हैं इस वैकेंसीज का। तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल से जानने वाले हैं क्या इंपॉर्टेंट डेट्स आने वाला है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, एज लिमिट कितना रखा गया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, एप्लीकेशन फ़ी कितनी है, ठीक है, एंड आपको इन हैंड आपको सैलरी कितनी मिलेंगी और कौन कौन सा इसमें जो पोस्ट है, पोस्ट देख के ना दोस्तों आपका दिल खुश हो जाएगा, इतने बढ़िया बढ़िया पोस्ट है। एंड सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में भी बात करेंगे। तो इस वीडियो में आप सभी लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो इसमें हम सभी बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये जो वैकेंसीज होने वाली है इसमें कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है, ठीक है। इसमें ये कंपलसरी नहीं है कि आपकी Govt Job होनी कंपलसरी है तभी अप्लाई करोगे, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें कोई भी पर्सन वो अप्लाई कर सकता है, ग्रेजुएट हो एंड साथ ही में जो कहीं ना कहीं कोई भी प्राइवेट कंपनी या कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन या सेल्फ एम्प्लॉय भी हो या बिजनेसमैन भी हो, वो अर्निंग करता हो कुछ ना कुछ, उसका सोर्स हो अर्निंग का, वो अप्लाई कर सकता है। बस यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आपके पास ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो आप ज़रूर अप्लाई करिएगा। बहुत बढ़िया बेस्ट वैकेंसीज है, हर साल नहीं आती है इसकी वैकेंसीज, ठीक है, हर दो तीन साल में एक बार इसकी वैकेंसीज निकाली जाती है। तो इसकी हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर ले, इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट है तेईस अक्टूबर से फॉर्म भरने चालू हो रहे हैं एंड इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है आप यहाँ देख पा रहे होंगे इक्कीस नवंबर दो हज़ार तेईस इसकी जो है लास्ट डेट रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लें तो इसमें जो है उन्नीस वैकेंसीज आई हुई है, अठारह मेल कैंडिडेट के लिए और एक जो है फीमेल कैंडिडेट के लिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप इंडिया के नागरिक होने चाहिए तभी आप इस फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात कर लें, अट्ठारह से बयालीस वर्ष एज लिमिट रखा गया है। इसमें एज लिमिट बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, इसी वजह से जो आपको इसमें कंपटीशन भी काफ़ी देखने को मिलेगा। क्यों क्यों कंपटीशन देखने को मिलेगा? क्योंकि इसमें ना हर वो पर्सन अप्लाई करेगा जिस जिसके मन में कहीं ना कहीं Army या फिर मिलिट्री में जाने का सपना होगा, वो किसी कारण से नहीं जा पाए होंगे और उन्होंने कोई अदर Govt Job अच्छी वेल रिपोर्टेड वाली भी ले ली होंगी, तो वो पर्सन भी इसमें अप्लाई कर सकते करते हैं। मैंने यहाँ तक कि अपनी आंखों से देखा जो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर या ऑफिसर्स होते हैं वो सब भी इसमें बहुत बढ़ चढ़ के आगे आते हैं एंड अप्लाई करते हैं इस वैकेंसीज के लिए। तो कंपटीशन आपका देख लो कहाँ किस लेवल का रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा हाई कंपटीशन रहने वाला है इस वैकेंसीज में।
की बात करें तो सिंपली आपको ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी इंडिया के रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें फिजिकल क्राइटेरिया भी एंड मेडिकल भी आपका देखा जाएगा। और एक भी कोई भी गेनफुली एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से, या आपका सेल्फ बिजनेस भी हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी ये जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ये प्रूफ मांगा जाएगा तो आप सेल्फ अटैच या कोई भी एफिडेविट बना के सबमिट कर सकते हो कि आपका कुछ ऐसा बिजनेस है या डेली बेसिस पे कोई भी इनकम आती है, तो उसके भी आप एडवर्टाइज बना के सबमिट कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी आप एक बार अपने नज़दीकी एरिया में लॉयर से मिल लोगे, वकील से, वो सभी चीज़ें आपको इसके बारे में अच्छे से बना के दे देगा डॉक्यूमेंट्स। फिजिकल क्राइटेरिया तो इसमें कंपलसरी होना ही है। एंड आपकी जो हर साल जो है दो महीने की ट्रेनिंग होगी और वो दो महीने की जो ट्रेनिंग है वो पेड होगी। अगर इसमें आपकी ज्वाइनिंग होती है ना तो ज्वाइनिंग के बाद ही आपकी सिक्स मंथ्स की जो पूरे अच्छे से हार्ड कोर ट्रेनिंग दी जाएगी, जो कि मिलिट्री में दी जाती है ट्रेनिंग, ठीक है। तो आप समझ सकते हो। एग्जामिनेशन की बात एग्जामिनेशन की बात कर लें हम सभी यहाँ पे, तो आपका जो है थर्ड या फोर्थ वीक में दिसंबर के मंथ में इसी साल आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा। और इसमें एग्जामिनेशन और सिलेक्शन भी काफ़ी फास्ट recruitment होती है, ठीक है। एंड इसमें हम सभी बात कर लेते हैं। टोटल जो आपको मैंने बता दिया है कि इसमें 19 पोस्ट रहने वाली है, 23 अक्टूबर से फॉर्म चालू हो रहे हैं, लास्ट डेट 21 नवंबर 2023 रहने वाली है। सेंटर आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है ऑल ओवर इंडिया आपको देखने को मिल जाएगा। आप अपने स्टेट से भी बिलोंग करते हो जहाँ से भी, वहाँ आपको सेंटर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एग्जामिनेशन की बात कर ले क्या सिलेबस रहेगा आपका, तो सेम जो आपका एसएससी में पूछा जाता है वो सेम आपके सिलेबस रहने वाला है, बस यहाँ पे जो आपका टाइम ड्यूरेशन है एग्जाम्स का वो यहाँ पे डबल रहने वाला है एसएससी से। सेम आपको रीजनिंग पूछा जाएगा, मैथमेटिक्स आएगा, जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस होंगे और इंग्लिश के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। टोटल आपको टू आवर्स का समय मिलेगा, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस होंगे एंड हंड्रेड मार्क्स का एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। एंड हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। एंड इसके बाद जो है आपका अगर ये ये क्लियर कर लेते हो देन आपका सेकंड जो स्टेट होगा वो आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा। ये इंटरव्यू होगा एसएसबी जो कि पचास मार्क्स का रहने वाला है एंड ये भी आपको क्वालिफाई करना कंपलसरी है। जो फाइनल सिलेक्शन होगा आपका डेढ़ सौ मार्क्स पे इसी के बेस पे बनाया जाएगा। एग्जामिनेशन और इंटरव्यू के मार्क्स पे आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, ठीक है। अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो, ज्वाइनिंग हो जाती है आपकी, तो आपकी सिक्स मंथ्स की जो ट्रेनिंग रहने वाली, जो कि ट्रेनिंग पीरियड पेड रहने वाली, तो इसमें काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट्स भी देखने को मिलेगा। एंड ये एक सेवा की तरह होता है, इसमें जो फिक्स जॉब नहीं होती आपकी कि आपकी लाइफ टाइम जॉब रहेगी। जब भी territorial army की नीड होगी हमारे organizations में, मिलिट्री में, तो आपको बुलाया जाएगा। एंड जिस दिन से आपको बुलाया जाएगा उस दिन से जो आपकी पेड जो है वो चालू हो जाएगा। एंड हर साल आपको टू इयर्स का जो है, टू मंथ का सॉरी, हर साल टू मंथ की जो ट्रेनिंग होगी जो कि आपकी पेड ट्रेनिंग रहेंगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे सिलेबस देख सकते हो कौन कौन से सब्जेक्ट्स में से जो कहाँ से क्वेश्चंस आपके पुटअप होंगे, बनने वाले हैं, ठीक है। ये सब सभी सिलेबस देख सकते हो। और इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो। एग्जाम ड्यूरेशन जो आपका टू आवर्स का रहने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहेगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा। एंड इसमें क्वालिफाई मार्क्स जो है कोई भी फिक्स नहीं किया गया है। जैसे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स का जितने हैं उसके टेन टाइम्स या ट्वेंटी टाइम्स जो है क्वालिफाई करते हैं एग्जामिनेशंस को, ठीक है। एंड आपको इसमें जीरो पॉइंट थ्री थ्री की नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिल जाएगी। एंड एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी लगने वाली है सभी कैटेगरी के लिए, चाहे आप किसी भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो फिर भी आपको जो यहाँ पे पाँच सौ रुपये लगने वाला है। यही चीज़ मुझे मिलिट्री में, आर्म फोर्सेस में बेस्ट लगती है, डिफेंस में, कि सभी इक्वल यहाँ पे कंसीडर किए जाते हैं, कोई भी रिजर्वेशंस का बेनिफिट्स यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा लोगों को आर्म फोर्सेस में। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है डिफेंस में। अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने की जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ऑफिशियल वेबसाइट की। तेईस अक्टूबर से हम फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, तब जाके आप अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे ही एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग या एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कोई अपडेट आता है तो मैं अपने चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा आप सभी को, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो, या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, वहाँ पे मैं आपको लिंक वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। एंड इसमें पोस्ट की बात कर लेते हैं, कौन कौन सी पोस्ट है, तो आप यहाँ देख सकते हो लेफ्टिनेंट की पोस्ट है, कैप्टन की पोस्ट है। ये जो आपकी फर्स्ट पोस्ट रहेगी लेफ्टिनेंट की रहेंगी, ठीक है। लेवल जो सैलरी पे लेवल रहेगा वो आपको टेन का मिलेगा एंड छप्पन हज़ार दस सौ रुपये इसका बेसिक पे है, साथ में पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार पाँच सौ जो है मिलिट्री सर्विसेज पे मिलेगा। टोटल इन हैंड आपकी सैलरी जो है बहत्तर से पचहत्तर हज़ार इनिशियल में आपकी बन जाती है एंड अप टू आपकी एक लाख सतहत्तर हज़ार तक सैलरी जाती है, ठीक है। तो पोस्ट आप देख सकते हो लेफ्टिनेंट, कर्नल, मेजर, ब्रिगेडियर, इन सब की जो है पोस्ट आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है अपने नाम के आगे लेफ्टिनेंट, कर्नल, मेजर ये सब जोड़ने का। ये लाइफ टाइम आपका रहेगा। अगर आप एक बार ये सर्विस ज्वाइन कर लेते हो तो आपके नाम के आगे जो है ये सारे पोस्ट जो है लगने वाले हैं। जो हम आप जानते होंगे हमारे इंडियन टीम कैप्टन जो रह चुके हैं महेंद्र सिंह धोनी, वो भी इसी territorial army का ही एक पार्ट है, ठीक है। तो उनको भी इनमें से एक पोस्ट मिली हुई है। तो अपने आप में काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वैकेंसीज है। जो भी शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए देश सेवा करना चाहते हैं तो इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। मैं तो चाहूँगा कि हर एक इंडियन का नागरिक जो है इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल और अप्लाई करे, क्योंकि बहुत अपने आप में बेस्ट वैकेंसीज है और अपने आप में एक डिसिप्लिन आपको देखने को मिलेगा। अपनी लाइफ में आपकी लाइफ जो है एकदम Army वाली हो जाएगी, ठीक है। बेशक ये फिक्स जॉब नहीं है, लेकिन अपने आप में एक बेस्ट जॉब है जॉब है। तो मिलते हैं अपने किसी नए वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। एंड मुझे आप Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, मिस्टर विनीत के नाम से मिल जाऊंगा आप सभी को। आप वहाँ पे भी कोई भी डाउट क्वेरीज हो मुझसे पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए जय हिंद, धन्यवाद।